हेलो टेस्ट इन्वेस्टर, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Tech में। टेस्ट इन्वेस्टर, हम लोग जिस Company को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं GTL Infrastructure Ltd है। क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं दोस्तों, तो कैसे आए हैं नतीजे उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद चार्ट पे भी बात करेंगे। अगर आपको मार्केट को लेके चिंता है और कुछ चीज़ें आपको डाउट है तो आप हमारी पुरानी वाली वीडियो देखिए जो India बुल हाउसिंग फाइनेंस पे मैंने बताया है। यूट्यूब ने इसका नोटिफिकेशन बेल मतलब नोटिफिकेशन भी नहीं भेजा है लोगों के पास, तो ज़रूर चेक करिएगा। आपको बहुत कुछ, जिसमें मैं कुछ ज़्यादा ही अच्छा आपको मतलब कुछ अच्छे पॉइंट ज़्यादा ही बता देता हूँ, वो पता नहीं कि यूट्यूब रिकमेंड करता ही नहीं है और शुरू से ही ऐसा रहा है दोस्तों, तो ज़रूर चेकआउट करिएगा, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए। टेलीग्राम पे अब हमारे दो चैनल हैं, एक क्रिप्टो करेंसी का और एक sharemarket का। दोनों को दोनों का ही लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जरूर चेकआउट करिए। चलिए फटाफट हम लोग जीटीएल को समझते हैं दोस्तों। तो एक रुपये पचासी पैसे के अराउंड Company trade कर रही है। Special sorry speciality telecommunication field से आ जाता है Communication में, पर बहुत सारे इसके जो प्रोजेक्ट हैं ट्रेस, जैसे टावर्स होते हैं कंपनियों के, जियो के और इन सब के, तो वो चीज़ बनाती है Company, तो उस फील्ड से रिलेटेड है। मैं इसका Profile बहुत पहले पढ़ा था तो उसके अंदर ये मेंशन था। तो अभी देखिए इसमें देखिए, हाँ वही सेम चीज़, ठीक है, टावर, ठीक है। तो और भी सारी चीज़ें आ जाती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ टावर <laughs> लगाने का ही काम करती है Company, और भी चीज़ें हैं। चलिए हम लोग फटाफट इसके नतीजे डिस्कस करते हैं, फिर आगे बात करेंगे Company के चार्ट पे। मार्केट कैपिटल 1000 करोड़ से अबव की है, अच्छी बात है, पर इसकी परफॉर्मेंस 12 महीने की देखेंगे दोस्तों तो उतनी अच्छी रही नहीं थी। प्रॉफिट ग्रोथ आपको दिखेगा कम हुआ था, पर Company ने सेल इंक्रीज किया। ऑल टाइम हाई की बात करें तो एक सौ छह रुपये तक भी शेयर का प्राइस गया था और वहां से गिर के एक रुपये इक्यासी पैसे पे अभी चल रहा है। और ये सच में एक सौ छः रुपये से गिर के आया है, क्योंकि आपको फेस वैल्यू Company की टेन दिख रही है, मतलब Company एक बार भी स्प्लिट नहीं हुई है, तो शेयर गिर के ही आया है इतना नीचे। इसके प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो बहुत कम देखने को मिल जाएगा। एक तरीके से दोस्तों पैनी स्टॉक में आ जाता है, पर फील्ड इसकी ठीक है, अगर Company चल गई तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकती है। मतलब रिस्क के साथ रिवॉर्ड है, जैसे कि पिछली पिछले साल दिया था हम लोगों को, जब हम लोगों ने एक रुपये के अराउंड लेने के बाद इसको तीन रुपये तक लेके गए थे। फिर उसके बाद अभी देखिए डाउन होके काफ़ी अच्छे जोन में आ रखा है। तो नतीजे आए हैं, नतीजे समझते हैं, उसके बाद चार्ट पे बात करेंगे।
तो Company को जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट आया है वो 32 करोड़ का आया है, जो कि लास्ट ईयर 93 करोड़ का हुआ था, तो उससे कम प्रॉफिट हुआ है इस बार। पिछले क्वार्टर में भी 97 करोड़ का प्रॉफिट था, तो उससे भी कम आया है। पर नेट प्रॉफिट में आप देखेंगे लास्ट ईयर ज़्यादा ही लॉस था, तो उस इस बार के जो लॉस हैं वो थोड़े कम किए हैं, पर Company स्टिल लॉस में ही नेट प्रॉफिट आया है। और लगातार आप पुराने डाटास भी देख सकते हैं, तो आ, कुछ ज़्यादा सुधार नहीं है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी। और Company का ऐसा ही डाटा शुरू से ही लॉस, एक लॉस टाइप की Company है, ये देखिए। तो उसी हिसाब से इसकी कंडीशन दोस्तों काफ़ी ख़राब है, पर पेनी स्टॉक में आती है और काफ़ी लोग Company को जानना चाहते हैं। देखिए जो बिगनर्स हैं वही जानना चाहते हैं, मैं आप लोगों को ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ। आप लोगों में से बहुत लोग होंगे जो नए हैं sharemarket फील्ड में, प्लीज़ ऐसी कंपनियाँ मत चूज़ करिए अगर आपको काफ़ी जल्दी से रिटर्न बनाना है, क्योंकि नए लोग आते हैं उनको लगता है कि तीस दिन होल्ड करना ही बहुत बड़ी बात होती है। कंपनियों को दो दो साल, दस दस साल लोग होल्ड करते हैं, हम लोग पंद्रह पंद्रह साल होल्ड करते हैं, तो चीज़ें रहती हैं दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखिए। अब इसमें देखिए डोमेस्टिक की जो अपने डी आईज हैं उनकी इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी है, फिर भी आपको दिखेगा कंडीशन में कम कम है एफ आई की, तो मतलब ठीक ठाक फिर भी होल्डिंग्स कह लेंगे, क्योंकि डी आईज डोमेस्टिक इन्वेस्टर के पास अच्छे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स इस Company के दिखते हैं। तो वही चीज़ है, पेनी स्टॉक में आता है शेयर रिस्की होता है, जो न्यू भी होते हैं, जो नए लोग होते हैं उनको लगता है कि एक हफ्ता रोक लिया ये बहुत बड़ी बात हो गई इतने दिन में, तो ये चीज़ें नहीं होती। अब ये पेनी स्टॉक है, इसमें लंबा होल्ड करना पड़ता है एक, क्योंकि छोटे ही प्राइस से एक बड़ा रिटर्न के लिए आपको इसमें होल्ड करना ही पड़ेगा और काफ़ी बड़ा रिटर्न मिल भी जाता है। अब देखिए जैसे कि इसमें जो पाँच परसेंट का डाउनफॉल होगा उसमें भी कुछ पैसे का ही अंतर पे डाउनफॉल हो जाता है, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जैसे कि अभी मैं आपको बताऊं तो एक रुपये नब्बे पैसे से ये एक रुपये पैंसठ पैसे, एक रुपये पचासी पैसे तक शेयर आया है और चार परसेंट की गिरावट इसमें आपको दिख जाएगी। तो अभी देखिए दोस्तों, इसके अगर हम चार्ट पे बात करें तो आपको जो सपोर्ट दिख रहा है दोस्तों वो एक रुपये पचासी पैसे पे ही, जहाँ पे अभी Company है वहीं पे एक सपोर्ट है। पर आपको मैं कहूँगा कि जो मैंने सपोर्ट बिलो वाला पहले का मार्क कर रखा है एक रुपये पैंसठ पैसे का, उसी सपोर्ट को ध्यान में रखते हुए इसमें ख़रीदने के लिए जा सकते हैं। इसमें मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा फाइव के तक का ही इन्वेस्टमेंट करने को बोलूँगा। जो लंबे टाइम से कर रहे हैं उनकी तो अपनी मर्जी है, पर अगर आप नए लोग हैं और तो आपको पाँच हज़ार से कम ही करना चाहिए, क्योंकि थोड़ा रिस्की शेयर है ये। ऐसा नहीं है कि हमने ज़्यादा खरीद लिया और फिर, क्योंकि लंबा होल्ड करना पड़ सकता है दोस्तों। वापस से मैं बता दूं, रिस्क जो है इसमें वो काफ़ी हाई है, तो रिवॉर्ड भी उसी तरीके से आपको हाई मिलने के चांसेस रहते हैं। तो उस हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप करने के लिए जा सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको अभी फाइनेंशियल कंडीशन दिखाया, कुछ भी नहीं है, कंडीशन बहुत ख़राब है इसकी, तो उस हिसाब से। और बाई करने का अगर जो जोन है वो भी एक रुपये पचासी पैसे के अराउंड तक मिल रहा है, क्योंकि ऑलरेडी जो जोन है बाई करने का वो ऊपर है, उससे ऑलरेडी बिलो Company मिल रही है, तो ख़रीदने के लिए अगर आपको जाना है तो जा सकते हैं। उसके बाद दो रुपये पचपन पैसे पहला टारगेट, दूसरा टारगेट हम लोगों का तीन रुपये पैंतीस पैसे तक का दिखता है। तो यही टोटल अपडेट था इस GTL infrastructure पे लेके। क्वार्टर थ्री के नतीजे जो थे वो ख़राब ही हैं। तो यही टोटल अपडेट था इस पर। Thanks for watching इस वीडियो।